नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube चैनल में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि सरकारी कर्मचारियों की पेंशन को लेकर आ गई है नई अपडेट। पेंशन मंत्रालय ने की बड़ी घोषणा। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि सरकारी कर्मचारियों की पेंशन को लेकर नई अपडेट क्या आई है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, अगर आप भी एक कर्मचारी है तो यह खबर आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। दरअसल आपको बता दें कि हाल ही में सरकारी कर्मचारियों की पेंशन को लेकर नई अपडेट सामने आई है। पेंशन मंत्रालय की ओर से बड़ी घोषणा की गई है, जिससे जान लेना आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है। दोस्तों, महिला सरकारी कर्मचारी और पेंशन भोगी अब शादी से जुड़े किसी विवाद के मामले में अपने पति से पहले अपने बच्चों को फैमिली पेंशन के लिए नॉमिनेट कर सकती है। कार्मिक और लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय ने इसकी बड़ी घोषणा कर दी है। वर्तमान नियमों के मुताबिक किसी सरकारी कर्मचारी की मृत्यु के बाद फैमिली पेंशन सबसे पहले उसके पति या पत्नी को दी जाती थी। यदि मृतक सरकारी कर्मचारी का जीवन साथी फैमिली पेंशन के लिए अयोग्य है या फिर उसकी मृत्यु हो जाने के बाद ही बच्चों और परिवार का कोई अन्य सदस्य फैमिली पेंशन के लिए पात्र होता था। मंत्रालय ने कहा है कि इसके पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग को विभिन्न मंत्रालय और विभागों से बड़ी संख्या में अर्जित प्राप्त हो रही है, जिससे सलाह मांगी गई है कि क्या एक महिला सरकारी कर्मचारी को विवाह से जुड़े किसी विवाद के मामले में उसके पति के साथ फैमिली पेंशन के लिए उसे पात्र अपने बच्चों को नॉमिनेट करने की अनुमति दी जा सकती है। दोस्तों, काफ़ी विचार विमर्श के बाद सरकार ने अब महिला कर्मचारियों को इसकी अनुमति प्रदान कर दी है। यदि किसी महिला का अदालत में तलाक चल रहा है तो महिला कर्मचारी अपने पति से पहले अपने बच्चों को फैमिली पेंशन प्राप्त करने के लिए नॉमिनेट कर सकती है। यदि महिला के पति के खिलाफ घरेलू हिंसा या फिर दहेज निषेध या फिर भारतीय दंड संहिता के तहत मामला दर्ज है तो अपने बच्चों को पेंशन दे सकती है। दोस्तों, मंत्रालय ने आगे कहा है कि यदि किसी मृतक महिला सरकारी कर्मचारी का पति जीवित है और उसका एक बच्चा है जो वयस्क हो गया है तो वह फैमिली पेंशन के लिए पात्र होगा। तो इस स्थिति में फैमिली पेंशन ऐसे बच्चे को दी जाएगी। नाबालिग या विकलांग बच्चे के मामले में पेंशन अभिभावक को ही दी जाएगी। बच्चा वयस्क होने के बाद पेंशन पात्र का पाने का पात्र होगा। दोस्तों, मंत्रालय ने कहा कि यह संशोधन प्रकृति में प्रगतिशील और महिला कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए सशक्त बनाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।